हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल ToonToon School में। एक बार फिर से हम आपके लिए लेकर आए हैं शॉर्ट सेंटेंसेस जिनका डेली लाइफ में यूज करके आप अपनी spoken english को सुपर स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो फिर चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। As you wish, as you wish का मतलब है जैसी आपकी मर्जी। As you please, as you please का मतलब है जैसी आपकी मर्जी। At first sight, at first sight का मतलब है पहली नज़र में। Be cool minded, be cool minded का मतलब है दिमाग शांत रखो। By God's grace, by God's grace का मतलब है प्रभु कृपा से। Come what may, come what may का मतलब है अब चाहे जो हो। Come with me, come with me का मतलब है मेरे साथ आओ। Call me back, call me back का मतलब है मुझे वापस कॉल करना। Do not worry, do not worry का मतलब है चिंता मत करो। Do not fall, do not fall का मतलब है गिर मत जाना। Do not delay, do not delay का मतलब है देरी मत करो। Don't be ridiculous, don't be ridiculous का मतलब है हास्यास्पद मत बनो। Exactly the same, exactly the same का मतलब है बिल्कुल वैसे ही। Go to hell, go to hell का मतलब है भाड़ में जाओ। God bless you, God bless you का मतलब है भगवान आपका भला करे। Hold your tongue, hold your tongue का मतलब है जुबान पर लगाम लगाओ। How dare you, how dare you का मतलब है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। Have a good trip, have a good trip का मतलब है यात्रा शुभ हो। Have a good weekend, have a good weekend का मतलब है आपका सप्ताहांत अच्छा रहे। It's all yours, it's all yours का मतलब है इसे अपनी ही चीज समझें।
I am at home. I am at home का मतलब है मैं घर पर हूँ। I admire you. I admire you का मतलब है मैं तुम्हारा प्रशंसक हूँ। I can't wait. I can't wait का मतलब है मैं इंतज़ार नहीं कर सकता। I don't have time. I don't have time का मतलब है मेरे पास समय नहीं है। I got it. I got it का मतलब है मैं समझ गया। I hate you. I hate you का मतलब है मुझे आपसे नफरत है। I hope so. I hope so का मतलब है ऐसा ही हो। I knew it. I knew it का मतलब है मुझे पता था। I love you. I love you का मतलब है मैं तुमसे प्यार करता हूँ। I am busy. I am busy का मतलब है मैं व्यस्त हूँ।
फ्रेंड्स, इसी लास्ट सेंटेंस के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और अपना फीडबैक कमेंट में लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।